दोस्तों फाइनली आज मुझे मौका मिला Hyundai की EXTER को ड्राइव करने का। जो गाड़ी आज मैंने ड्राइव की, वो 1.2 लीटर मैनुअल ट्रांसमिशन ड्राइव की। AMT का भी मैं DRIVE REVIEW अपने चैनल पर लेकर आऊँगा और उसको कंपेयर भी करूँगा कि FRONX AMT के साथ में वो चलने में किस तरीके की है। इस गाड़ी के फैक्टर बाय फैक्टर मैं आपको एक एक बातें बताऊँगा और कोशिश करूँगा कि सारे एस्पेक्ट जो मैंने महसूस किए गाड़ी को ड्राइव करने में, वो सारे के सारे एस्पेक्ट्स में टच बेस करूँ। उसके अलावा वीडियो के एंड में अगर आपके मन में कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन कुछ रह जाता है तो आप ज़रूर उसे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। हो सकता है कि वो मेरे माइंड में हो, लेकिन मैंने वीडियो में मेंशन ना किया हो। सबसे पहले मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ इस गाड़ी की एर्गोनॉमिक्स के बारे में। दोस्तों, गाड़ी की एर्गोनॉमिक्स जो है वो बहुत अच्छी है। मेरी हाइट जो है वो छह फुट एक इंच है। उसके बाद भी मुझे कुछ ऐसा महसूस नहीं हुआ कि भाई गाड़ी में कोई भी चीज़ जो है वो एक्सेसिबल नहीं है। सब कुछ बहुत ही आसानी से एक्सेसिबल था, रीचेबल था और मुझे गाड़ी की एर्गोनॉमिक्स से कोई शिकायत नहीं हुई। अच्छी खासी मेरे को इसमें सब कुछ रीच में महसूस हुआ गाड़ी के। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ मैं बोनट विजिबिलिटी की। तो इस सेगमेंट की गाड़ी में एक माइक्रो एसयूवी गाड़ी में बोनट का इतना अच्छे से विजिबल होना भी एक कमाल की बात है। यहाँ पर Hyundai ने काफी अच्छा काम किया है इस गाड़ी को रेज करने में और भले ही ये ग्रैंड आई टेन प्लेटफॉर्म पर बेस्ड है, बट इस गाड़ी की जो बोनट विजिबिलिटी है वो बहुत ही अच्छी और जैसे कि पहले मेरे पास BREZZA कार थी तो लगभग ये वैसा ही एक फील प्रोवाइड करता है। ये ऊँची गाड़ी का एहसास आपको कराता है। उसके बाद में मैं तीसरे पॉइंट के बारे में बात कर लेता हूँ, इसकी सिटिंग पोस्चर और पोजीशन के बारे में। तो यहाँ पर इस गाड़ी में आपको कंफर्टेबली आप बैठ पाते हो और आराम से आपकी जो है वो विजिबिलिटी रहती है। जो राउंड द कॉर्नर विजिबिलिटी है, यानी कि सब तरफ की साइड वेज, फ्रंट वेज, वो आपको बहुत अच्छी तरीके से दिखाई देते हैं। रोड की विजिबिलिटी और कंफर्ट में कोई यहाँ पर कमी गाड़ी में नहीं रखी गई है। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ कुछ इसमें प्रॉब्लम्स की, जो मुझे इसमें प्रॉब्लम्स महसूस हुई। जैसे कि मैं आज की डेट में FRONX चला रहा हूँ, 1.2 लीटर इंजन है, तो इसका 1.2 इंजन मुझे कंपेरेटिवली उतना पैपी महसूस नहीं हुआ। यहाँ पर मुझे उस इंजन के पिकअप में वो मजा नहीं आया जो मुझे उस गाड़ी को चलाकर आता है। अब मैं इसको रिलेटिवली कंपेयर क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैं आजकल वही गाड़ी चला रहा हूँ तो उसी के हिसाब से इसको कंपेयर करूंगा। बाकी अगर ओवरऑल देखा जाए तो गाड़ी में ऐसी कोई पिकअप वगैरह में प्रॉब्लम नहीं थी, बट थोड़ा सा ये इंजन मेरे को ऑन अ लोअर एंड पे लगा। यहाँ पर पिकअप स्पेशली मुझे इतना अच्छा नहीं लगा। और एक चीज मैंने और महसूस की, एक जगह मैंने गाड़ी को तीसरे गियर में उठा के देखा था तो वहां पर ऑलमोस्ट ये नल हो गया था। तीसरे गियर में उठने में गाड़ी जो है वो प्रॉब्लम कर रही थी। एक खास चीज जो मैंने महसूस की यहाँ पर वो ये कि मैनुअल गाड़ी जैसे मैं चला रहा था तो क्लच का जो ट्रेवल था वो काफी ज्यादा था as compare to other manual cars. तो यहाँ पर मुझे क्लच का जो ट्रेवल था वो थोड़ा ज्यादा देखने को लगा। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ मैं नेक्स्ट फैक्टर के बारे में कि मुझे इसका एनवीएच लेवल किस तरीके का लगा। तो एनवीएच लेवल गाड़ी का बहुत अच्छा है। यहाँ पर इंजन एकदम साइलेंट है, तो यहाँ पर ये इंजन काफी साइलेंट है, काफी रिफाइंड है और, और इसकी साउंड वगैरह केबिन में जो है बिल्कुल भी नहीं आपको देखने को मिलती है। तो इंजन के एनवीएच लेवल्स बहुत अच्छे हैं। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ मैं, अगर आपको ग्राउंड क्लियरेंस वगैरह नहीं चाहिए, अगर आपका काम ग्रैंड आई टेन गाड़ी लेकर भी चल सकता है तो मेरे ख्याल से ग्रैंड आई टेन भी एक अच्छा एस्पेक्ट हो सकता है। लेकिन अगर आपको ओवरऑल इस गाड़ी के लुक्स, इस गाड़ी के फीचर्स और इस गाड़ी की डायमेंशन अट्रैक्ट करती हैं तो आप जरूर इस गाड़ी को ले सकते हैं। अब मैं बात कर लेता हूँ एक ओवरऑल इस गाड़ी के बारे में कि मुझे इसमें सबसे बड़ी समस्या क्या लगी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुझे लगी कि जब भी मैंने पीछे इसमें किसी को बैठते हुए देखा या फिर आज मैंने खुद गाड़ी के अंदर बैठकर देखा तो इसका जो पीछे वाला एरिया है वो काफी ज्यादा दब जाता है और जो रियर टायर है वो ऑलमोस्ट क्लैडिंग तक पहुंच जाता है। तो ये मुझे एक प्रॉब्लम लगी। उसके अलावा ड्राइविंग के टाइम पे एक दो जगह ऐसा हुआ कि जहां पर गड्ढा आया था वहां पर मैंने जान के थोड़ा तेज स्पीड में निकाला तो वहां पर ऑलमोस्ट इसके सस्पेंशन कट वाली आवाज जो होती है ना, जिसमें कि आपको ये महसूस होता है कि सस्पेंशन की लिमिट रीच हो चुकी है, यानी कि सस्पेंशन मुझे इस गाड़ी के इतने अच्छे नहीं लगे। सस्पेंशन की ट्यूनिंग या तो ये कह लो कि ज्यादा स्टिफर साइड पे है, जिस वजह से कि वो गड्ढों में इतना अच्छा फीडबैक नहीं देते हैं। तो मुझे ये एक प्रॉब्लम लगी गाड़ी में। अगर मैं ओवरऑल पर्सपेक्टिव की बात करूं तो ये गाड़ी उनके लिए है जिनको शहर में चलाने के लिए एक ऊंची गाड़ी चाहिए, जिनको बोनट विजिबिलिटी चाहिए, एक एसयूवी टाइप लुक चाहिए और उनको एक रिलायबल फोर सिलेंडर इंजन चाहिए जिसमें कि ठीक ठाक आपको अच्छी खासी माइलेज की फिगर्स देखने को मिल जाएं। तो ये गाड़ी उन लोगों के लिए है। उसके अलावा यहाँ पर एक चीज और अच्छी आपको मिल जाती है कि आपको कम बजट में सनरूफ भी देखने को मिल जाती है और फीचर्स भी आपको अच्छे खासे देखने को मिल जाते हैं जो कि इस सेगमेंट में आपको और गाड़ियों में नहीं देखने को मिलते हैं। तो ओवरऑल मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आप इस गाड़ी को लेने का प्लान कर रहे हो तो फीचर्स और गाड़ी की जो ब्रांडिंग है, गाड़ी का जो ब्रांड नेम है Hyundai और जो इंजन है वहां पर कोई भी कमी नहीं है, उसमें आपको कोई भी सोचने वाली बात नहीं है। फीचर्स यहाँ पर Hyundai ने भर भर के दिए हैं, लेकिन अगर आपको ड्राइवेबिलिटी, अगर आपको फन टू ड्राइव गाड़ी चाहिए तो जरूर इस गाड़ी की थोड़ा टेस्ट ड्राइव लो, चाहे आप मैनुअल लेना चाहते हो चाहे आप एएमटी लेना चाहते हो, और टेस्ट ड्राइव लेने के बाद में आप डिसाइड करो कि क्या आपको इस गाड़ी के साथ में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। हो सकता है कुछ चीजें आपको बहुत अच्छी लगे और हो सकता है कुछ चीजें आपको टर्न डाउन लगे, जैसे कि मुझे सस्पेंशन में बिल्कुल भी मजा नहीं आया, लेकिन इंजन की जो रिफाइनमेंट है वो सारी चीजें बहुत अच्छी हैं। Thank you so much for watching the video. Bye bye, take care of yourself. आपके मन में कोई डाउट, कोई क्लैरिफिकेशन है जरूर कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा, and I will try bringing on more new content on Exter. Thank you so much. Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe.